Hindi language class third पाठ आठ, सर्वनाम। पाठ आठ, सर्वनाम। निम्नलिखित वाक्यों को ध्यान से पढ़ो। आपके सामने दो चित्र दिख रहे हैं, उसके नीचे वाक्य लिखे हैं। चलिए हम उसे पढ़ते हैं। माला ने माला के भाई से माला के भाई की किताब मांगी। राजू ने राजू के भाई से कहा, राजू के भाई ने सुंदर चित्र बनाया है। ये दोनों वाक्य पढ़ने में थोड़े अटपटे लग रहे हैं। इसमें माला बार बार आया है, राजू बार बार आया है, इस वजह से ये वाक्य अटपटे लग रहे हैं। ध्यान दीजिए, ऊपर लिखे वाक्य बार बार एक ही नाम के प्रयोग के कारण अटपटे हो गए हैं। तो आपने देखा माला और राजू बार बार एक ही नाम के कारण ये वाक्य अटपटे हो गए हैं। इन्हें सही करके इस प्रकार लिखा जा सकता है कि वाक्य अटपटे ना लगे, इसलिए इन्हें सही करके इस प्रकार लिख सकते हैं। चलिए देखते हैं। नंबर वन, माला ने अपने भाई से उसकी किताब मांगी। नंबर टू, राजू ने अपने भाई से कहा, तुमने सुंदर चित्र बनाया है। आप देख सकते हैं ऊपर जो हमने दोनों वाक्य पढ़े वो बोलने में अटपटे लग रहे थे, लेकिन हमने कुछ वाक्यों में चेंजेस किए। बार बार माला नाम की जगह हमने अपने और उसकी का प्रयोग किया पहले वाक्य में। दूसरे वाक्य में राजू राजू नाम के स्थान की जगह आपने और तुमने का प्रयोग किया। इससे वाक्य पढ़ने में अटपटे नहीं लग रहे हैं। यहाँ वाक्यों के अव्यवस्थित रूप को बदलने के लिए दूसरे शब्दों का प्रयोग किया गया। जैसे हमने वाक्य को सही ढंग से लिखने के लिए माला की जगह और राजू की जगह दूसरे शब्दों का प्रयोग किया। ये शब्द सर्वनाम कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? ये शब्द सर्वनाम कहलाते हैं। तो हम कह सकते हैं संज्ञा के बदले जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है वे सर्वनाम कहलाते हैं। फिर से, संज्ञा के बदले जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है वे सर्वनाम कहलाते हैं। जैसे मैं, तुम, वह, तुम्हारा, आपका आदि।
ये सारे शब्द सर्वनाम हैं। सर्वनाम के भेद। सर्वनाम के चार भेद होते हैं। सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? सर्वनाम के चार भेद होते हैं। पुरुषवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक सर्वनाम। फिर से सर्वनाम के चार भेद होते हैं। पुरुषवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक सर्वनाम। अब हम सर्वनाम के भेदों के बारे में जानेंगे। नंबर वन, पुरुषवाचक सर्वनाम। किसी भी प्राणी पुरुष का बोध कराने वाले सर्वनाम शब्द पुरुषवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। पुरुषवाचक सर्वनाम में किसका किसका बोध होता है, ध्यान दीजिए। किसी भी प्राणी और पुरुष का, किसी भी प्राणी और पुरुष का बोध कराने वाले सर्वनाम शब्द पुरुषवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। जैसे मैं, तुम, वह, हम आदि। मैं लिख रहा हूँ, तुम चित्र बना रहे हो, वह नाच रही है। तो आपने देखा उदाहरण में कि मैं यानी ये मेरे बारे में बात हो रहा है, तुम यानी सामने वाले के बारे में, वह किसी थर्ड पर्सन के बारे में, लेकिन है वो या तो प्राणी है या तो पुरुष है, उन्हीं का बोध करा रहा है, इसलिए ये पुरुषवाचक सर्वनाम शब्द हैं। सेकंड, निश्चयवाचक सर्वनाम। जो सर्वनाम शब्द किसी निश्चित व्यक्ति या वस्तु का बोध कराए उसे निश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। निश्चयवाचक सर्वनाम में किसी निश्चित व्यक्ति या वस्तु का बोध हो, किसी भी निश्चित, हमें पक्का हो कि वही व्यक्ति है वही वस्तु, एकदम निश्चित हो हम उस चीज़ को लेके, ऐसे शब्द निश्चयवाचक सर्वनाम होते हैं। जैसे वह, यह, ये आदि। यह मेरी घड़ी है, आपको पता है कि ये मेरी घड़ी है, इसलिए आप बोल रहे हो यह मेरी घड़ी, आप निश्चित हो इस चीज़ को लेके। वह मेरा भाई है, तो इसमें भी आपको निश्चितवाचक शब्द वह है, क्योंकि आप निश्चित हो कि वो मेरा भाई है। ऊपर के वाक्यों में यह शब्द से निश्चित वस्तु यानी घड़ी तथा वह शब्द से निश्चित व्यक्ति यानी भाई का बोध होता है।
नंबर थ्री, अनिश्चयवाचक सर्वनाम। जो सर्वनाम शब्द किसी निश्चित व्यक्ति, वस्तु, स्थान आदि का बोध नहीं कराते हैं, वे अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। निश्चयवाचक में हमें किसी निश्चित व्यक्ति या वस्तु का बोध होता था। अब अनिश्चयवाचक मतलब हमें शब्द से ही पता चल रहा है अनिश्चित, जो हमारे लिए निश्चय ना हो, बोध ना हो। तो इसमें हमें किसी निश्चित व्यक्ति, वस्तु और स्थान आदि का बोध नहीं कराता। तो ऐसे शब्द क्या होते हैं? अनिश्चयवाचक सर्वनाम होते हैं। जैसे कोई, कुछ, किसी, किन्हीं आदि। क, बाहर कोई आया है, तो आपको पता नहीं है कि कौन है, इसलिए आपने कौन से शब्द का यूज़ किया? कोई। आप निश्चित नहीं हो कि कौन है। ख, माता जी कुछ बना रही है, यहाँ भी आपको पता नहीं है कि माता जी क्या बना रही है। तो कोई किसका बोध करा रहा है? व्यक्ति का। और कुछ किसका बोध करा रहा है? वस्तु का। यहाँ कोई शब्द अनिश्चित व्यक्ति का तथा कुछ शब्द अनिश्चित वस्तु का बोध करा रहा है। नंबर फोर, संबंधवाचक सर्वनाम। जो सर्वनाम शब्द वाक्य की दो बातों में संबंध बताते हैं, उन्हें संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं। संबंधवाचक सर्वनाम मतलब जो दो बातों में संबंध बताते हैं, ऐसे शब्द संबंधवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। जैसे जो, सो, वो, जैसा, वैसा, वह आदि। क, जो पढ़ेगा वह पास होगा। जो पुस्तक पिताजी ने खरीदी थी वह लाओ। इन वाक्यों में रेखांकित शब्द संबंध बताने का कार्य कर रहे हैं। जो, वह, जो, वह, वो दोनों शब्द क्या हैं? संबंध बताने का कार्य कर रहे हैं। जैसा करोगे वैसा भोगोगे, तो जैसा और वैसा भी दो वाक्य में या बातों में संबंध बताने का कार्य कर रहे हैं।